नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित digital shiksha पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की क्लास का हमारा टॉपिक है आवास। यह टॉपिक बेहद ही महत्वपूर्ण है परीक्षा की दृष्टि से। क्लास को पूरा देखिएगा, यदि क्लास पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सबसे पहले हम चर्चा करते हैं असम के घरों की विशेषताओं के ऊपर। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि कहाँ के घर, किस स्थान के घर बांस के बने होते हैं, तो आप बताएंगे भैया कि जो असम के घर होते हैं ना, असम के असम के घर बांस के बने होते हैं। और यह ज़मीन से कितने फुट ऊपर, तो कहेंगे ज़मीन से 10 से 12 फीट ऊपर यह घर बने होते हैं। तो कहाँ के घर बांस के बने होते हैं? आप कहेंगे भैया असम के घर बांस के बने होते हैं। तो यह घर जो ज़मीन से 10 से 12 फीट ऊपर बने होते हैं। अब ज़मीन से 10 से 12 फीट ऊपर बने क्यों होते हैं? तो आप कहेंगे भैया अधिक वर्षा के कारण, अधिक वर्षा के कारण यह घर ज़मीन से 10 से 12 फीट ऊपर। याद रखिएगा यह लाइन पूछी गई है कितने ऊपर, तो कहेंगे 10 से 12 फीट ऊपर। याद रखिएगा असम के घर बांस के बने होते हैं, अंदर भी ये लकड़ियों के बने होते हैं। बांस के क्यों बने होते हैं? क्योंकि यहाँ पे वर्षा अधिक होती है। जब वर्षा अधिक होती है तो यहाँ पे बांस बहुत पाया जाता है, तो बांस से घर बनाते हैं ये लोग। ठीक है, आइए चर्चा करते हैं अब लेह यानी कि लद्दाख के घरों के ऊपर। आप देख रहे हैं जैसा कि फोटो में, आप फोटो में भी देख रहे हैं कि यह सफ़ेद यानी कि चूने से पुता हुआ घर है, मिट्टी और चूने के लेप से यह पुता हुआ घर है और पहली मंजिल पे खिड़कियां आपको दिख रही हैं। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए, आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि कहाँ के घरों में पहली मंजिल पे खिड़कियाँ होती हैं, तो आप कहेंगे भैया लेह यानी कि लद्दाख के जो घर हैं, लेह लद्दाख के घरों में पहली मंजिल पर खिड़कियां होती हैं। अब भैया पहली मंजिल पर खिड़कियां क्यों होंगी? अब भैया यहाँ के जो लोग हैं, यहाँ के जो लोग हैं पहली मंजिल पर रहते हैं, ग्राउंड फ्लोर पर नहीं रहा करते। ये जो ग्राउंड फ्लोर होता है इनका, जो ज़मीनी फ्लोर होता है इनका, यहाँ पर यह अपने जानवरों को बांधते हैं या आवश्यक सामान को रखते हैं और पहली मंजिल पर यह खुद रहा करते हैं। और इन घरों की जो छत है, लेह लद्दाख के जो घर हैं, इनकी जो छतें हैं, जो पहली मंजिल की जो छत है वो लकड़ी की बनी होती हैं, ये लकड़ी की बनी होती हैं और मजबूती प्रदान करने के लिए लकड़ी के मजबूत मजबूत तने से ये बनाते हैं। पहली मंजिल पे कहेंगे भैया खिड़कियां होती हैं और लकड़ी की सीढ़ियों का प्रयोग करते हैं। हालांकि इस फोटो में आपकी लोहे सॉरी सीमेंट से बनी हुई सीढ़ियां दिख रही हैं, लेकिन लकड़ी की सीढ़ियों का यह प्रयोग करते हैं। और अगर आपसे एक और क्वेश्चन पूछा जाए कि यह दीवार को अपने किससे पोतते हैं, तो आप कहेंगे भैया मिट्टी और चूने से अपनी दीवार को पोतते हैं। चूना जो कि सफ़ेद आपको कलर भी दिख रहा है, चूने से पुती हुई ये दीवार है। ठीक है, आइए सभी के ऊपर हमने चर्चा कर ली, लेह लद्दाख के ऊपर यही बात है। और देखिएगा यह घर कितने मंजिला होते हैं, तो कहेंगे भैया कि दो मंजिला घर होते हैं। लेह के मकान के नीचे की मंजिल में खिड़की नहीं हुआ करती। ठीक है, जो लेह के मकान हैं नीचे की मंजिल में खिड़कियाँ नहीं, खिड़कियाँ नहीं हुआ करती। क्यों नहीं? क्योंकि नीचे की मंजिल में जानवर रहा करते हैं और इनका आवश्यक सामान रखते हैं। छतों को मजबूत करने के लिए लोग क्या करते हैं, हमने बताया अभी कि लकड़ी के मजबूत तनों का प्रयोग करते हैं। घरों की जो दीवार है चूने और मिट्टी की पुताई करी जाती है। भिन्न मंजिलों तक जाने के लिए कहते हैं लकड़ी की सीढ़ियों का प्रयोग करते हैं ये लोग। ठीक है, आइए देखते हैं राजस्थान के घरों की विशेषताओं के ऊपर चर्चा करते हैं। अब राजस्थान के जो घर हैं, राजस्थान के घर आपसे पूछा जाए किसके बने होते हैं, तो आप कहेंगे भैया कि जो है जो घर होते हैं वो मिट्टी के बने होते हैं। अगर किसके, तो मिट्टी के घर बने होते हैं। अब भैया मिट्टी के घर होंगे तो जाहिर सी बात है दीवार भी तो मिट्टी की ही बनी होगी। तो एक बार CTET में क्वेश्चन पूछा गया कि भैया घरों की जो दीवार है, घरों की दीवार पर गोबर से लिपाई क्यों करी जाती है? जैसे कि आप फोटो में भी देख रहे हैं कि दो महिलाएं हैं, ये गोबर से घरों की दीवारों को लीप रही हैं, क्यों? आप बताएंगे भैया कि जो दीवार है, घर की दीवार, उसको कीड़े से बचाने के लिए, कीड़ों से बचाने के लिए घरों की दीवार को गोबर से लीपा जाता है। और अगर एक और क्वेश्चन पूछ दे अगर, अगर एग्जामिनर आपसे, आप कहेंगे भैया जो राजस्थान के जो घर हैं, इनकी जो छत है वो लकड़ी की बनी होती है, किस लकड़ी की बनी होती है? आप कहेंगे भैया कि नीम की लकड़ी की बनी होती है। किस लकड़ी की? तो कहेंगे यह जो छत है वो नीम की लकड़ी की बनी होती है। और किसकी बनी होती है? कहते हैं कटीली झाड़ियों की बनी होती है। नीम का प्रयोग और ये क्यों किया जाता है? आप बताएंगे भैया जो नीम होती है, नीम नीम का प्रयोग कीड़ों से बचने के लिए किया जाता है। और जो राजस्थान के घर की जो दीवारें होती हैं वो बेहद ही मोटी होती हैं गर्मी से बचाने के लिए, याद रखिएगा। तो राजस्थान के घर किसके बने होते हैं? कहते हैं मिट्टी के घर होते हैं। यहाँ की जो छतें होती हैं वो छतें किसकी बनी होती है? कहते हैं लकड़ी की बनी होती है। कौन सी लकड़ी आप बताएंगे भैया कि नीम और कीकर की लकड़ी की बनी होती है, यानी कि कटीली झाड़ियों की बनी होती हैं। देखिएगा हमने अभी हमने चर्चा करी, वही लिखा हुआ है कि इस प्रकार के घर अधिक गर्मी वाले स्थान पर पाए जाते हैं जहां पर वर्षा कम होती है। और और इस प्रकार के घर हैं कहाँ, वर्षा कहाँ कम होती है? कहते हैं राजस्थान में। ठीक है, घरों की दीवारें मोटी होती हैं तथा मिट्टी से बनी होती हैं। छतों पर छत, जो छत होती है ना, छत बनाने में नीम और कीकर का प्रयोग किया जाता है, यानी कि कटीली लकड़ियों का प्रयोग किया जाता है। क्यों किया जाता है? कहते हैं कि ताकि कीड़े ना लग सकें। कश्मीर के मकान, अब कश्मीर में संपूर्ण कश्मीर के मकान के ऊपर नहीं, हम सिर्फ एक विशेष स्थान कश्मीर में डल झील यानी कि श्रीनगर के मकान के ऊपर चर्चा कर रहे हैं। अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाए हाउस बोट कहाँ पे पाई जाती है, आप कहेंगे कि कश्मीर में पाई जाती है। अगर ऑप्शन में डल झील भी है तो आप डल झील लगाएंगे कि डल झील यानी कि श्रीनगर में कश्मीर, कश्मीर के अंदर डल झील श्रीनगर में हाउस बोट पाई जाती है। एक हाउस बोट की विशेषता होती है खत्म बंद। क्वेश्चन पूछा गया कि खत्म बंद क्या है, तो आप कहेंगे कि हाउस बोट पर की गई नक्काशी को हम खत्म बंद कहते हैं। हाउस बोट की लंबाई कितनी होती है? आप कहेंगे हाउस बोट की लंबाई 80 फीट होती है। कितनी? कहेंगे 80 फीट हाउस बोट की लंबाई होती है। चौड़ाई 8 से 9 फीट होती है। कितनी होती है? तो चौड़ाई 8 से 9 फीट होती है, जबकि लंबाई 80 फीट होती है। हाउस बोट की नक्काशी जो होती है उसे खत्म बंद कहते हैं। हाउस बोट मिलती कहाँ है? कहेंगे डल झील श्रीनगर में हाउस बोट मिलती है। याद रखिएगा, यह पूरी क्लास NCERT के ऊपर आधारित है, पूरी की पूरी क्लास NCERT के ऊपर आधारित है। क्लास को पूरा देखें, यदि क्लास पसंद आए तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जो ख़त्म बंद आपने हम अभी मैंने बताया कि जो ख़त्म बंद होती है ना, ख़त्म बंद एक नक्काशी बेहद ही सुंदर होती है, पर्यटकों को लुभावने के लिए होती है, पर्यटकों को इसे देखकर पर्यटक आकर्षित होते हैं। और जो घर होते हैं या घर कितने लंबे होते हैं, कहते हैं नाव होती है, हालांकि घर नहीं होते, आपको फोटो दिखाते हैं, देखिएगा ये हाउस बोट है, नाव के ऊपर एक बना हुआ घर, नाव के ऊपर बना हुआ घर, और इस घर पर जो नक्काशी है उसे खत्म बंद कहते हैं। इसकी लंबाई कितनी आप कहेंगे 80 फीट, चौड़ाई 8 से 9 फीट होती है। याद रखिएगा पाई कहाँ जाती है, डल झील श्रीनगर में। कश्मीर के घरों की विशेषताओं के अंतर्गत यह आती है, NCERT के आधारित, ठीक है। अब देखिए बर्फ के घर, अब आप बर्फ का नाम सुनकर आप समझ ही गए होंगे हम चर्चा किसकी करने वाले हैं। हम चर्चा करने वाले हैं इग्लू की, हम इग्लू की चर्चा करने वाले हैं। अब देखिएगा यह जो घर है दो भागों में बना होता है, एक तो भाग ये रहा, ये एक भाग ये रहा, एक भाग ये रहा, यह घर दो भागों में बना होता है। क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाए, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए इग्लू घर किसका अस्थाई निवास होता है, तो आप कहेंगे इग्लू जो घर है, इग्लू, यह इग्लू है, यह इग्लू, इग्लू जो घर है एक्सिमो जनजाति का अस्थाई, अस्थाई निवास होता है। अब भैया एक्सिमो जनजाति का अस्थाई निवास क्यों? क्योंकि एक्सिमो एक शिकारी जनजाति है। अब भैया शिकार की तलाश में यहाँ स्थान बदलती रहती है, जब यह स्थान बदलेगी तो स्थायी निवास हो ही नहीं सकता। तो इग्लू एक्सिमो जनजाति का अस्थाई निवास होता है, अस्थाई होगा, यहाँ पे स्थायी हो गया, ठीक है। बर्फीले क्षेत्र में इग्लू के टुकड़ों को जोड़कर बनाया जाता है इन घरों के अंदर। याद रखिएगा इग्लू जो होते हैं इन घरों के अंदर सील मछली की, सील मछली की खाल लगाई जाती है। क्यों? क्योंकि घर अंदर से गर्म रह सके। यह जो मकान होते हैं, यह जो मकान होते हैं इनके अंदर और क्या होता है, कहेंगे सील मछली की चर्बी को जलाया जाता है। किसकी मछली को कहते हैं, कौन सी मछली को कहेंगे? सील मछली की चर्बी को इग्लू के घरों के अंदर जलाया जाता है और अंदर से जो दीवार होती है उस पर सील मछली की खाल लगाई जाती है। कारण क्या है? कारण सिर्फ एक ही है कि ठंड बहुत पड़ती है। ठंड तो पड़ेगी जब बर्फ से भरे जो घर होते हैं वो बर्फ के बने होते हैं, और बर्फ के घर कहाँ कहेंगे जहां पे बर्फ पाई जाएगी। तो इस प्रकार की इतनी ठंडक से बचने के लिए जो घर बनाए होते हैं इनको एक गेट बेहद छोटे हुआ करते हैं। जब बेहद छोटे गेट होते हैं, अब छोटे गेट क्यों होते हैं? ताकि बाहर की हवा अंदर ना जा सके, इसलिए। और इन घरों के अंदर ये अंदर की जो दीवार है, ये अंदर की दीवार है, इस पे सील मछली की खाल लगाई जाएगी और यहाँ पर जो अंदर यहाँ पे कोई व्यक्ति बैठा होगा इसके अंदर, वह सील मछली की चर्बी को जला रहा होगा, अंदर का माहौल, घर के अंदर का जो वातावरण है उसे गर्म करने के लिए। याद रखिएगा। तो इग्लू किसका अस्थाई निवास है? आप कहेंगे एक्सिमो जनजाति का है। एक्सिमो एक है, आप कहेंगे शिकारी जनजाति है, ठीक है, याद रखिए। कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक, कुछ विशेषताएं, एक दो पॉइंट के ऊपर चर्चा करते हैं, फिर हम मनाली के घर के ऊपर चर्चा करेंगे। श्रीनगर में अगर आपसे पूछा जाए चाय को कहते क्या है, आप कहेंगे भैया श्रीनगर में चाय को तो कहवा कहते हैं। क्या कहते हैं? कहवा कहते हैं। तो श्रीनगर में चाय को कहते हैं क्या? कहवा। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा गया आप कहेंगे श्रीनगर में तो कहवा कहते हैं। तो श्रीनगर के लोग चाय में डाल के पीते क्या हैं? आप कहेंगे भैया जो श्रीनगर के लोग हैं वो चाय में इलायची और बादाम को डालकर पीते हैं। किसको डालकर? तो चाय में इलायची और बादाम को डालकर कहाँ के लोग पीते हैं? आप कहेंगे श्रीनगर के लोग पीते हैं। और चाय को ये लोग कहते क्या हैं? तो कहेंगे कहवा कहते हैं। क्या कहते हैं? तो कहेंगे कहवा कहते हैं, याद रखिएगा। अब एक मैं और बात आऊँ बात, तो कहेंगे टैपियोका क्या है? टैपियोका फल कहाँ का है? आप कहेंगे टैपियोका एक फल का प्रकार है जो केरल में पाया जाता है और यह केरल में उबाल कर ही खाया जाता है। केरल में यह फल पाया जाता है और केरल में उबाल कर यह फल खाया जाता है। कौन सा फल? कहेंगे भैया टैपियोका फल। ठीक है, दोनों बेहद ही महत्वपूर्ण है, दोनों को याद रखिएगा। टैपियोका कहाँ? कहेंगे केरल में। श्रीनगर में लोग चाय को क्या डालकर पीते हैं? कहेंगे चाय में तो इलायची और बादाम डालकर पीते हैं। श्रीनगर के लोग चाय को कहते क्या हैं? कहेंगे कहवा कहते हैं। ठीक है, समझ में आया? यदि क्लास पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, समझने में कोई परेशानी हो तो कमेंट करके जरूर बताएं। ठीक है, अब देखिएगा, आइए चर्चा करते हैं मनाली के घरों के ऊपर। तो एक लड़की है या क्या कह रही है कि भैया मैं मनाली से आई हूँ जो कि एक पहाड़ी इलाका है। तो मनाली इलाका कैसा है? आप बताएंगे मनाली एक पहाड़ी इलाका है, हमारे यहाँ बारिश भी बहुत होती है और बर्फ़ भी बहुत पड़ती है। हमारे यहाँ बारिश भी बहुत होती है और बर्फ़ भी बहुत पड़ती है। जब देखिए धूप निकलती है, जब धूप निकलती है तो धूप में बैठना बहुत अच्छा लगता है। हमारे यहाँ के मकान कहाँ के? हमारे यहाँ के मकान मतलब मनाली के जो मकान हैं, मकान मनाली के मकान पत्थर या फिर लकड़ी के बने होते हैं। किसके? अगर आपसे पूछा गया तो मनाली के मकान बने किसके होते हैं? आप बताएंगे भैया पत्थर या फिर लकड़ी के मकान किस कहाँ के? तो मनाली के बने होते हैं। ठीक है, अगर कोई परेशानी किसी भी प्रकार की कमेंट करके अवश्य बताएं। चर्चा करते हैं दिल्ली के मकान के ऊपर। आज का लास्ट टॉपिक है ये, सॉरी आज की लास्ट है दिल्ली के मकान। ठीक है, दिल्ली के मकान के ऊपर तो मिताली और अनुज, देखिए मिताली और अनुज दिल्ली से आए हैं, उन्होंने उन्होंने सबको दिल्ली की तस्वीरें दिखाई हैं। किसने? मिताली और अनुज दिल्ली से आए हैं, उन्होंने सबको दिल्ली की तस्वीरें दिखाई हैं। तस्वीरों में ऊंची ऊंची इमारतें। अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कहाँ के मकान ऊंची ऊंची इमारतों के बने होते हैं, आप कहेंगे दिल्ली के मकान। अब भैया भारत में आप सोच रहे होंगे और भी जगह तो ऊंची ऊंची इमारतें, नहीं, ये नहीं सोचना। क्यों नहीं सोचना? क्योंकि हम NCERT के अकॉर्डिंग पढ़ रहे हैं। CTET पास करना है तो NCERT के अलावा आप सोचिएगा कुछ है ही नहीं, जो NCERT है वही सर्वोपरि है। तो कहाँ पे NCERT में कहेंगे दिल्ली में ऊंची ऊंची इमारतों के मकान पाए जाते हैं। ठीक है, इतने ऊंचे मकान, भूपेंद्र उन उस फोटो को देख के क्या बोलता है? कहेंगे भैया इतने ऊंचे मकान, कहेंगे हाँ। कहाँ के मकान? कहते हैं दिल्ली के मकान। ठीक है, कहाँ के मकान? तो दिल्ली के मकान। ठीक है, देखिए दिल्ली क्या है, कहेंगे भारत की राजधानी है, यहीं तक है, आगे कुछ है नहीं, आगे सब बेकार की बातें हैं। अगर क्लास पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। एक और क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, जो NCERT में बात लिखी है, जहाँ पे दिल्ली में जो इन घर, ये जो घर देख रहे हैं, ये जो घर देख रहे हैं, इन घरों में कोई नहीं रहता, कोई कोई आपको व्यक्ति दिखा होगा तो कहते हैं अगर किसी के पास घर नहीं है तो वह रहता कहाँ है, तो आप वह व्यक्ति इन फुटपाथ पे रहता है, अपना फुटपाथ पे जीवन यापन करता है। कहाँ पे करता है, तो फुटपाथ पे अपना जीवन यापन करता है। ठीक है, तो हमने आज चर्चा किस पे की, सबसे पहले असम के घर देखे, फिर लेह के घर देखे, फिर मनाली के घर देखे, फिर हाउस बोट देखी हमने। हाउस बोट के अलावा फिर हमने, हमने किसके ऊपर चर्चा करी, हमने दिल्ली के मकान के ऊपर चर्चा करी, और हमने किसके ऊपर चर्चा करी आप बताइएगा, कोई और भी टॉपिक रह गए हैं वो इग्लू के ऊपर हमने भी चर्चा करी है, इग्लू के ऊपर भी चर्चा करी है, और जो टॉपिक रह गए हैं वो आगे की क्लासों में आएंगे। मकान में, आवास में जो भी टॉपिक और बचे होंगे उनके इस क्लास के अलावा भी और क्लासें आएंगी, उनमें धीरे धीरे आते रहेंगे। और अगर क्लास आपको पसंद आ रही हो तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर करें। और परीक्षा बेहद ही पास है, कड़ी मेहनत करिएगा, एक टाइम टेबल बना के करिएगा, हर विषय को एक टाइम दीजिएगा, एक ही सब्जेक्ट के ऊपर मत रहिएगा कि एक ही सब्जेक्ट, आपको साइकोलॉजी में भी उतना टाइम देना है, आपको EVS में भी उतना ही टाइम देना है। टाइम बेहद ही महत्वपूर्ण है, तैयारी करिएगा क्योंकि kvs की वैकेंसी आपके कभी भी आ सकती है, याद रखिएगा, kvs की वैकेंसी कभी भी आ सकती है, याद रखिएगा। ठीक है, हम जल्द ही साइकोलॉजी की भी क्लास, अन्य सब्जेक्ट की भी क्लास चालू करने वाले हैं, ध्यान रखिएगा। क्लास पसंद आए तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर करें। जो भी टॉपिक बाकी हैं आगे की क्लासों में आते रहेंगे। ठीक है, धन्यवाद।